इस वीडियो में मैं आपको उताने वालाँ फ्रेंड्स की दोस्तों आप दोस्तों नोकिया सीटेवल प्रो के मालफोन में सो टैप से सेटिंग को आप कैसे दोस्तों ऑन ओफ और यूज कर सकते हैं इससे क्या होता है तो यह जानने के लिए आप इस वीडियो को सुरूर से ला तो आपको यह developer option पर click कर देना होगा तो अगर आपको developer option का option मिल जाता है तो ठीक है लेकिन मालीजिए अगर आपको developer option का option नहीं मिल रहा है तब देखिए आपको system से back आना है back आने को आएंगे तो सबसे नीचे about phone का option मिलता about phone पर click करेंगे about phone में आपको सबसे नीच आना है तो आपको यह build number का option मिल जाएगा, तो आपको यह build number पर लगातार 7 बार click करना होगा, 7 बार click करने के बाद आपको अपने phone का lock मांगा जाएगा, तो lock डाल देना है, फिर developer option on हो जाएगा, फिर आपको about phone से back आना है, और आपको यह system में चले जाना है, फिर आपको नीचा आना है, तो developer option मिल जाएगा, इस पर click करना है, अब इसमें दोस्तों आपको यह पर नीचा आना होगा, नीचा आएगे तो आपको वो वाला setting मिल जाएगा, so taps का, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह so taps का setting मिल गया, अब दोस्तों देखिए, आपको इसे on करने के लिए, so taps के side में, इस setting पर click करेंगे, तो यह on हो जाएगा, अब देखिए दोस्तों इसी क्या होगा, कि जहाँ पर भी आप phone पर touch करेंगे, तो दोस्तों वहाँ पर एक दोस्तों बिंदी के जैसा icon show कर जाएगा, आप देख सकते हैं, show कर रहा है, या दोस्तों home screen पर आकर आप जहाँ-जहाँ click करेंगे, तो यहाँ पर एक so taps का बिंदी जैसा icon बन जाएगा, या अगर आप अपने finger को घुमाएंगे, screen पर touch करके, तो इस तरीके से वो so taps बाला भी setting यहाँ पर आपको घुमता हुआ, नज़र आएगा, मतलब यह भी जो है, आपके phone में घुमेगा, तो जब आप दोस्तों इस setting को on कर देंगे, तो इससे दोस्तों यही होगा, कि आप जहाँ पर भी touch करेंगे, तो एक बिंदे के जैसा एक अंसो करेंगा, इस तरीके साब इससे on करेंगे तो यह होगा, और अगर आप यहाँ पर click करके बंद कर देंगे, तो फिर दोस्तों कोई भी चीज़ जो है, screen पर so नहीं करेंगा,